अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे फ़िश दम करी। आप इस तरीके से फ़िश दम करी अगर बनाएंगे तो फ़िश में जो एक स्मेल रहती है वो बिल्कुल नहीं बनने रहेगी और ये बहुत ही शानदार लाजवाब फ़िश करी बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने आधा किलो फ़िश ले लिया है। इसको अच्छे से नमक से धो के अच्छे से इसको साफ़ कर लिए हैं। तो अभी हम इसमें मैरिनेट करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक टेबल स्पून नमक लिया है, एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून हम ऐड कर रहे हैं घी। तो आप इसकी जगह पे तेल भी ऐड कर सकते हैं। और एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च और एक टीस्पून सोया सॉस और एक टीस्पून शेजवान चटनी। हम इसमें दही ऐड करेंगे, ना नींबू ऐड करेंगे, बिना दही नींबू विदाउट के बनाएंगे। तो सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब फ़िश के ऊपर हम मसाला को अप्लाई करेंगे। दोनों साइड से अच्छे से हम अप्लाई कर लेंगे। देखिए इस तरीके से मसाला अच्छे से फ़िश के अंदर अप्लाई होना चाहिए। तो अच्छे से हमने मसाला अप्लाई कर लिया फ़िश के ऊपर। अब हम मसाले को और फ़िश को अच्छे से मैदा से हम कोट करेंगे। आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं और चावल का आटा है तो वो भी ले सकते हैं। तो हम मैदा से कर रहे हैं, तो हमारे पास अभी मैदा अवेलेबल है तो मैदा से कर रहे हैं हम। तो इस तरीके से दोनों साइड से कोट कर लेंगे। एक साइड कर लिया है, दूसरी साइड भी कर लेंगे। तो मैदा हमने कोट कर लिया है और इसको कवर करके 10 मिनट के लिए मैरिनेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम कुछ मसाला लिया है ग्रेवी बनाने के लिए। तो एक प्याज लिया है बड़ा साइज़ की, इस तरीके से स्लाइसेस काट लिया है और चार पांच टमाटर लिया है, टमाटर को भी इस तरीके से काटा है। चार मिर्ची लिया है, आप आपके तीखा के हिसाब से दीजिए। और यहाँ पर एक प्लेट हरा धनिया ले लिया है और कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं। तो यहाँ पर हमने पैन में तेल गरम कर लिया है और इसमें जीरा ऐड किया है और मिर्ची को ऐड कर दिया, एक तेज़पत्ता ऐड किया और लहसुन को भी ऐड कर दिया। इसको थोड़ा सा हम रोस्ट कर लेंगे। तो देखिए हमारा ये सब रोस्ट हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे। इसके बाद ऐड कर देंगे टमाटर और धनिया। धनिया ऐड करने के बाद हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे तो ताकि सब मसाला ये सब गल जाए अच्छे से। एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पे इसको भून लेंगे ताकि टमाटर नरम हो जाए। तो देखिए हमारे टमाटर धनिया नरम हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे काली वाली राई ऐड करेंगे टू टीस्पून। आप पीला वाली भी ऐड कर सकते हैं।
तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा ग्रेवी बनने के लिए तैयार हो गया। अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पर हमने तेल गरम कर लिया है और यहाँ पर एक प्याज फ्राई कर लेंगे और इसका बरिस्ता बनाना है हमें, गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे और इसको हम बाद में ऐड करेंगे फ़िश में, जब दम के लिए फ़िश को रखेंगे। तो ये हमारा फ्राई हो गया है, इसे बाहर निकालेंगे। तो अभी सभी फ़िशों को डीप फ्राई कर लेंगे तेल में शामिल करके। देखिए इस तरह से एक एक करके सभी फ़िशों को शामिल कर देंगे तेल में। तो देखिए एक साइड हमारा फ़िश फ्राई हो गया है, दूसरी साइड भी पलट देंगे। इसी तरह से सभी फ़िशों को फ्राई कर लेंगे। तो फ़िश हमारा फ्राई हो गया है, अब इसे बाहर निकालेंगे हम। और इसे हमें ज़्यादा डार्क भी नहीं फ्राई करना है और ज़्यादा कड़क भी नहीं होना चाहिए, नरम रहना चाहिए फ़िश। तो बाकी को फ़िशों को भी इस तरीके से कर लेंगे फ्राई। और ये जो मसाला बचा है प्लेट में, इसको हम फेंकेंगे नहीं, बाद में ग्रेवी में शामिल करेंगे। तो ये भी फ़िश हमारा एक साइड हो गया है, दूसरे साइड भी पलट देंगे इसे। तो चलिए ये भी हमारा फ्राई हो गया है, इसे भी बाहर निकालेंगे। तो अभी हम इसका मसाला ग्रेवी तैयार कर लेंगे। ये हमारा ठंडा हो गया है और इसको ऐसा मिक्सर जार लेके इसको अच्छे से पीस लेंगे। बारीक पीसना है हमें ये, और पानी ऐड नहीं करेंगे हम। तो देखिए ये हमारा इस तरीके से पीस लिया है हमने, ऐसा ही स्मूदी पीसना है। तो अभी यहाँ पर फ़िश शामिल कर देंगे एक कढ़ाई में और मसाला भी इसमें शामिल करेंगे। और जो हमारी प्लेट में मसाला बचा था उसमें भी थोड़ा सा पानी ऐड करके उसमें भी शामिल कर देंगे। और प्याज बरिस्ता शामिल करेंगे और अच्छे से इसको हाथों की मदद से सभी फ़िशों में मिक्स कर लेंगे। ऊपर नीचे तक भी अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से। देखिए हमारा ये मिक्स हो गया है और एक एक फ़िशों को अच्छे से इस तरीके से बैठा देंगे। और इसके बाद हम एक बाउल पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इस तरीके से हिला देंगे इसको, ताकि फ़िशों के अंदर तक भी पानी शामिल हो जाए। और जो तेल से हम फ़िश फ्राई किया है वो तेल भी थोड़ा थोड़ा इस तरह से शामिल कर देंगे। ज़्यादा तेल शामिल नहीं करेंगे, दो से तीन टीस्पून ही करेंगे। और यहाँ पर एक हमने आलू ले लिया है, इस तरह से आलू को काट लिया है। ये ऑप्शनल है, आपको डालना है तो डालिए, नहीं डालना है तो मत डालिए। तो अब हम इसे पकने के लिए गैस पे बैठाएंगे और उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद एक से डेढ़ मिनट के बाद पका लेंगे। एक से दो मिनट के बाद ढक्कन हटा के इसका नमक चेक कर लेंगे और इसमें हमारा अभी नमक जाएगा। तो देखिए दम फिश बनाने का मेन मेथड यही होता है। फ़िश को हम चलाएंगे नहीं, इस तरह से धीरे धीरे इसे पास करेंगे ताकि फ़िश हमारा कढ़ाई के नीचे चिपके ना।
और दम फ़िश को इस तरह से ही बनाया जाता है, इससे चलाया नहीं जाता है। इसी तरह से इसका पानी सुखाएंगे और ये एक से दो मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो अभी हम आलूओं को चेक कर लेंगे तो आलू हमारा गला है कि नहीं। तो देखिए इस तरह से आलू हमारा टूट रहा है, तो आलू हमारा गल चुका है। तो फ़िश हमारा रेडी हो गया है। को अगर ग्रेवी कम लगे तो आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए कितना हमारा शानदार फ़िश बन के तैयार हो गया है और इतना खुशबू आ रही है इसका। देखिए मसाला भी अच्छे से मिक्स हुआ है फ़िश में और एक भी फ़िश हमारा टूटा नहीं है। तो इसी तरह से आप भी ट्राई करें ये recipe, बिल्कुल पसंद आएगा आपको। और अगर हमारे मेथड से बनाओगे तो फ़िश में जो एक स्मेल रहती है, बदबू रहती है, तो आप देखेंगे बिल्कुल गायब हो जाएगी और आपका फ़िश भी बन के शानदार तैयार हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। अल्लाह हाफिज़।